हेलो एवरीवन तो आज देखते हैं क्लास एट्थ का chapter eighth algebraic expression and identities. तो इस चैप्टर की फर्स्ट एक्सरसाइज देख लेते हैं, क्या है first question add the following. हमें कुछ एक्सप्रेशंस दिए हुए हैं A B minus B C B C minus C A और C A minus A B. इन तीनों को हमें ऐड करना है। तो सबसे पहले जो एक्सप्रेशन है वो लिख देंगे A B minus B C. तो इसको ऐसे क्वेश्चंस में जो फर्स्ट एक्सप्रेशन दिया होता है उसको एज इट इज़ लिख लेते हैं। फिर सेकंड क्या है, B C minus C A, तो बी सी के नीचे बी सी आ जाएगा, बी सी का साइन क्या है, प्लस है, तो प्लस बी सी। और सी ए, सी ए नहीं है फर्स्ट एक्सप्रेशन में तो इसको अलग से लिख देंगे हम minus C A. Third expression में है सी ए, तो सी ए लिख देंगे पहले प्लस सी ए, फिर साथ में है ए बी। अब ए बी हम अलग से नहीं लिखेंगे क्योंकि हमारे फर्स्ट एक्सप्रेशन में ए बी था तो उसके ही नीचे लिखेंगे थर्ड लाइन में माइनस ए बी। साइन इसमें हमें ध्यान रखना होता है, साइन जो है वो ही लगाना है। अब इस एक्सप्रेशंस को हमें क्या करना है, ऐड करना है, तो प्लस कर देंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि A B plus minus A B क्या होगा। तो सबसे सिंपल स्टेप होता है कि इसको हम लिख के कर लेते हैं, इसमें गलती होने के चांस नहीं होते हैं। तो ए बी लिख दिया, फिर उसको प्लस करना है माइनस ए बी से, तो क्या हो गया, ये A B minus A B हो गया, प्लस माइनस माइनस होता है, ए बी से ए बी कट जाएगा, मतलब ज़ीरो होगा, कुछ नहीं होगा। वैसे ही माइनस बी सी है, उसको प्लस करना है हमें बी सी से, <clears throat> तो माइनस से प्लस कट गया तो ये भी हमारा ज़ीरो हो गया। वैसे ही सेम क्या हो जाएगा, माइनस सी ए है, इसको प्लस करना है हमें सी ए से, तो एक सी ए माइनस का, एक सी ए प्लस का, फिर ये कट गया, तो हमारा आंसर क्या आ गया इस पार्ट का, ज़ीरो। तो ये हमारा आंसर हो गया। सेकंड पार्ट देख लेते हैं इसका। सेकंड पार्ट है हमारा A minus B plus A B, B minus C plus B C, C minus A plus A C. तो फर्स्ट जो हमारी एक्सप्रेशन है उसको एज इट इज़ लिख लेंगे, A minus B plus A B. अब सेकंड एक्सप्रेशन देखते हैं। सेकंड एक्सप्रेशन में सबसे पहले है बी, वो भी प्लस में है तो प्लस बी लिख देंगे। फिर है माइनस सी। अब हमारे फर्स्ट एक्सप्रेशन में सी नहीं है तो उसको अलग से लिखेंगे हम, सी माइनस सी लिख दिया। अब plus B C, B C भी नहीं है इस एक्सप्रेशन में फर्स्ट वाले, तो बी सी को भी अलग से लिखेंगे, प्लस बी सी हो गया। अब सी है थर्ड एक्सप्रेशन में तो सी के नीचे सी लिख देंगे, माइनस ए, अब ए हमारा फर्स्ट एक्सप्रेशन में था उसके नीचे लिख देंगे। फिर ए सी, ए सी नहीं है किसी भी एक्सप्रेशन में तो उसको अलग से लिखेंगे, प्लस ए सी। अब इन सबको क्या करेंगे, इन सबको भी ऐड कर लेंगे। अब देखते हैं, सबसे पहला है ए प्लस माइनस ए, तो ए प्लस माइनस ए क्या हो जाएगा, ए माइनस ए हो जाएगा, मतलब ए से ए कट जाएगा तो इसमें ज़ीरो हो जाएगा, नीचे कुछ नहीं आएगा, तो इसको हम सीधा काट लेते हैं। वैसे ही हमारा बी है, बी भी कट जाएगा, एक माइनस में है एक प्लस में है, ए बी के नीचे कुछ नहीं है तो सीधा ए बी लिख देंगे, माइनस सी और प्लस सी है, इनको प्लस करना है तो ये भी कट जाएगा। फिर हमारा आंसर जो बी सी है, बी सी के नीचे कुछ नहीं है, बी सी लिख देंगे, ए सी के नीचे कुछ नहीं है, ए सी लिख देंगे, ऊपर भी नहीं है। तो हमारा आंसर क्या आ गया, A B plus B C plus A C. यह हमारा सेकंड पार्ट हो गया। अब थर्ड पार्ट देख लेते हैं इस क्वेश्चन का। Two P square Q square minus three P Q plus four, second है five plus seven P Q minus three P square Q square. तो जो फर्स्ट हमारी एक्सप्रेशन है उसको लिख लेंगे पहले। अब सेकंड एक्सप्रेशन में सबसे पहले है फाइव, तो फाइव क्या आ जाएगा, सिर्फ नंबर है तो नंबर के नीचे नंबर आ जाएगा। Seven P Q, seven P Q three P Q के नीचे आ जाएगा, और minus P square Q square तो ये किसके नीचे आ जाएगा, two P square Q square के साथ में माइनस है तो माइनस भी लगाएंगे। बस अब लाइन खींच देंगे और इनको ऐड कर देंगे जैसे हमने पिछले दो पार्ट्स में किया है। तो देख लेते हैं इसमें क्या है, कैसे करेंगे। सबसे पहले है टू, टू को हमें प्लस करना है माइनस थ्री से, तो टू है, टू को हमें प्लस करना है माइनस थ्री से, माइनस थ्री से तो क्या हो जाएगा two minus three, two minus three क्या होता है माइनस वन। अब इसको minus one P square Q square लिखेंगे या फिर minus P square Q square लिखेंगे, बात एक ही है। उसके बाद सेकंड देख लेते हैं क्या है, <clears throat> माइनस थ्री को हमें प्लस करना है सेवन से, प्लस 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 ही होता है इसलिए प्लस सेवन लिख देंगे सीधा। तो माइनस थ्री प्लस सेवन हो गया फोर, साइन किसका है प्लस का बड़ा है तो सिर्फ फोर आंसर आएगा, प्लस फोर लिख देंगे इसमें प्लस फोर पी क्यू। उसके बाद है फोर और फाइव, दोनों का साइन प्लस है और हमें करना भी प्लस है तो सीधा क्या लिख देंगे प्लस नाइन। फोर और फाइव प्लस करेंगे नाइन हो जाएगा, प्लस नाइन, ये हमारा आंसर हो गया थर्ड पार्ट का। उसके बाद हम नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं अपना। इसके बाद है हमारा L square plus M square, M square plus N square, N square plus L square, two L M plus two M N plus two N L. तो फर्स्ट एक्सप्रेशन लिख देंगे L square plus M square, second लिख देंगे एम के नीचे M square plus N square अलग से, फिर थर्ड लिख देंगे एन स्क्वायर के नीचे N square plus L square अलग से लिख, अलग से नहीं, एल एक्स, एल स्क्वायर हमारा फर्स्ट एक्सप्रेशन में है तो उसके नीचे लिख देंगे। फिर two L M two M N two L N L ये अलग है तो इसको हम क्या करेंगे, इन एक्सप्रेशंस को अलग से ही लिख देंगे क्योंकि ये हमारे फर्स्ट सेकंड थर्ड एक्सप्रेशन में नहीं है। फिर इन सबको हम ऐड कर देंगे।
तो एल इस, अब इसमें कहीं माइनस नहीं है तो ये बहुत सिंपल हो गया। L square S L square कितना हो गया? Two L square. M square M square हो गया हमारा टू एम स्क्वायर, तो प्लस टू एम स्क्वायर लिख देंगे। फिर उसके बाद एन स्क्वायर एन स्क्वायर हो जाएगा टू एन स्क्वायर। फिर एल एम एम एन और एन एल के ऊपर तो कुछ नहीं है, उनको एज इट इज़ उतार देंगे नीचे। उसके बाद इन सब में ये जो पूरी एक्सप्रेशन बना है नीचे, जो आंसर आया है, इसमें टू कॉमन है, सब में टू है, तो टू को कॉमन ले लेंगे। फिर लिख देंगे अंदर L square plus M square plus N square plus L M plus M N plus N L. तो ये हमारा इस पार्ट का भी आंसर निकल गया। इसके बाद हमारा सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है इसका। सेकंड क्वेश्चन में हमें सब्ट्रैक्ट करना है किसको, फर्स्ट पार्ट देख लेते हैं। Four A minus seven A B plus three B plus twelve from twelve A minus nine A B plus five B minus three. तो मतलब जो पहली एक्सप्रेशन है उसको सेकंड में से माइनस करना है, फ्रॉम सेकंड एक्सप्रेशन। तो फ्रॉम वाला जो है वो पहले लिखेंगे। तो twelve A minus nine A B plus five B minus three हमने लिख दिया। उसके बाद जो Like टर्म्स है उनको उसके नीचे लिख देंगे। ट्वेल्व ए के नीचे फोर ए आ गया, नाइन ए बी के नीचे माइनस सेवन ए बी आ गया, प्लस फाइव बी के नीचे प्लस थ्री बी आ गया और माइनस थ्री के नीचे प्लस ट्वेल्व आ गया। अब इस एक्सप्रेशन को हमें दोनों को क्या करना है, यहाँ पर माइनस करना है। माइनस कर देंगे तो जैसे मैंने बताया था कि हम इसको अलग से लिख के करेंगे वैसे ही करते हैं। सबसे पहले है ट्वेल्व, ट्वेल्व को क्या करना है, हमें माइनस करना है। माइनस किससे करना है, फोर से। तो ये तो सिंपल हो गया, ट्वेल्व माइनस फोर क्या हो गया, एट। तो एट ए हमारा आ जाएगा पहले। अब उसके बाद है माइनस नाइन, देख लेते हैं, माइनस नाइन लिख देंगे। माइनस नाइन को माइनस करना है किससे, माइनस सेवन से, माइनस सेवन लिख देंगे। तो ये हो जाएगा minus nine plus seven. Minus nine plus seven क्या होता है, माइनस टू होता है, क्योंकि साइन माइनस का बड़ा है, तो माइनस टू ए भी लिख देंगे। उसके बाद प्लस है दोनों, प्लस फाइव माइनस थ्री, तो सीधा ये तो हो जाएगा फाइव माइनस थ्री, तो इसमें लिख देंगे हम टू बी। ये डायरेक्ट हो जाएगा, इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हैं आप, मैं बस समझाने के लिए आपको लिख रहा हूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए, टू बी। उसके बाद है माइनस थ्री, जो माइनस थ्री को हमें माइनस करना है ट्वेल्व से, माइनस थ्री माइनस ट्वेल्व, प्लस ट्वेल्व है, प्लस ट्वेल्व, तो माइनस थ्री माइनस ट्वेल्व हो गया, प्लस माइनस माइनस होता है, तो माइनस थ्री माइनस ट्वेल्व कितना हो गया, माइनस फिफ्टीन, फिफ्टीन हो जाएगा, साइन माइनस का आएगा, क्यों, क्योंकि दोनों में माइनस है और माइनस का बड़ा है, कुछ भी कह सकते हैं आप, तो फिफ्टीन। तो हमारा आंसर आ गया eight A minus two A B plus two B minus fifteen. अब सेकंड पार्ट देख लेते हैं इसका। सेकंड पार्ट है three x y plus five y z minus seven z x, इसको सब्ट्रैक्ट करना है from five x y minus two z x plus ten x y z. तो हमारी जो सेकंड एक्सप्रेशन है उसको पहले लिख देंगे, फ्रॉम के बाद वाला हमेशा पहले लिखना होता है, ये याद रखना है आपको। तो लिख देंगे five x y minus two x z, sorry z x, और एक्स जेड जेड एक्स ये सेम है, एक्स वाई वाई एक्स ये सेम लाइक टर्म्स में ही आते हैं, तो ये भी याद रखनी है बात। तो इसमें लिख देंगे three z y, sorry three x y, उसके बाद five y z, y z नहीं है कहीं पर, फर्स्ट फर्स्ट एक्सप्रेशन में वाई जेड नहीं है इसलिए वाई जेड को अलग से लिखा है, फाइव वाई जेड को। उसके बाद है माइनस सेवन जेड एक्स, तो जेड एक्स है तो लिख देंगे माइनस सेवन जेड एक्स लिख दिया, माइनस टू जेड एक्स के नीचे। अब इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो वैसे लिख के कर लेते हैं हम, दोनों प्लस हैं तो फाइव माइनस थ्री ये तो सीधा टू हो गया, टू एक्स वाई हो जाएगा। अब उसके बाद है माइनस टू, तो माइनस टू है, माइनस टू को हमें माइनस करना है माइनस सेवन से, माइनस टू को माइनस कर देंगे किससे, माइनस सेवन से। अब ये हो जाएगा minus two plus seven, minus minus plus हो जाता है। उसके बाद माइनस टू प्लस सेवन क्या होता है, फाइव होता है। साइन किसका बड़ा है, प्लस का बड़ा है, तो लिख देंगे प्लस फाइव जेड एक्स। अब ten x y z, x y z के नीचे कुछ नहीं है, plus ten x y z लिख देंगे और प्लस फाइव वाई जेड के ऊपर नीचे कुछ नहीं है, प्लस फाइव वाई जेड हो जाएगा। तो ये हमारा आंसर हो गया सेकंड पार्ट का। अब इसका थर्ड पार्ट देख लेते हैं क्वेश्चन का। Four p square q minus three p q plus five p q square minus eight p plus seven q minus ten. अब इस इक्वेशन को माइनस करना है from eighteen minus three p minus eleven q plus five p q minus two p q square plus five p square q. तो लिख देंगे इक्वेशन फ्रॉम के बाद वाली जो है, फिर उसके बाद देखेंगे जो लाइक टर्म्स है उसको उनके नीचे लिख देंगे, जो अनलाइक है उसको अलग से लिख देंगे। तो सबसे पहले है फोर पी स्क्वायर क्यू, तो पी स्क्वायर क्यू किधर है, ये रहा लास्ट में, तो लिख देंगे इसके नीचे plus four p square q. उसके बाद है हमारा three p q, p q का है, हाँ फाइव पी क्यू है, उसके नीचे लिख देंगे माइनस थ्री पी क्यू।
उसके बाद है प्लस में फाइव पी क्यू स्क्वायर मिल गया तो लिख देंगे plus five P Q square. उसके बाद है हमारा एट पी, तो माइनस एट पी है, माइनस एट पी लिख देंगे। उसके बाद सेवन क्यू है प्लस में, तो इलेवन क्यू के नीचे लिख देंगे प्लस सेवन क्यू। उसके बाद हमारा माइनस टेन है तो लिख देंगे माइनस टेन। इसमें सारे लाइक टर्म्स थे एक दूसरे के, मिल गए सारे और हमने सारे पुट कर दिए, नीचे लिख दिए उनके। अब इनको हमें माइनस करना है, तो सबसे पहले लिखते हैं एटीन को माइनस करना है माइनस टेन से, तो देखते हैं इसमें क्या आएगा। लिख देंगे eighteen minus minus ten, eighteen minus minus ten कर देंगे तो क्या आ जाएगा ट्वेंटी एट, क्योंकि माइनस माइनस क्या होते हैं प्लस हो जाएंगे, तो एटीन प्लस टेन क्या हो जाएगा ट्वेंटी एट हो जाएगा, ट्वेंटी एट लिख देंगे। उसके बाद हमारा है माइनस थ्री, माइनस थ्री है, माइनस थ्री को माइनस करना है माइनस एट से, तो यह हो जाएगा माइनस थ्री प्लस एट। अब माइनस थ्री प्लस क्या होता है माइनस, साइन प्लस का बड़ा है इसलिए प्लस आएगा, और एट में से थ्री गए फाइव, तो प्लस फाइव भी हमारा आ गया इधर, तो प्लस फाइव भी लिख देंगे। उसके बाद है माइनस इलेवन, माइनस इलेवन को माइनस करना है सेवन से, प्लस सेवन है सेवन लिख देंगे, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, अब दोनों प्लस हो जाएंगे तो साइन किसका आएगा माइनस का, क्यों क्योंकि दोनों में माइनस है, तो माइनस एटीन क्यू हो गया। उसके बाद है हमारा प्लस फाइव पी क्यू, तो फाइव पी क्यू लिख देते हैं पहले, five P Q sorry five लिख देंगे, वहाँ फाइव को माइनस करना है माइनस थ्री से, तो ये फाइव प्लस थ्री हो जाएगा इसलिए एट हो जाएगा, तो एट पी क्यू आ गया इसमें साइन प्लस का। फिर उसके बाद है माइनस टू को माइनस करना है फाइव से, तो यहाँ भी माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और फाइव सिक्स सेवन यहाँ हो गया seven P Q square, sign minus का आ जाएगा minus seven P Q square, plus plus है दोनों, डायरेक्ट माइनस कर देंगे, फाइव में से फोर गया वन, तो यहाँ पर वन पी स्क्वायर क्यू लिख देंगे या फिर सीधा पी स्क्वायर क्यू लिख देंगे। तो ये हमारा आंसर हो गया थर्ड पार्ट का। तो ये एक्सरसाइज हमारी यहाँ पर ख़त्म हो गई है, exercise 8.1। तो नेक्स्ट एक्सरसाइज हम नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे। तब तक के लिए good bye, take care and please subscribe JS_Network.